हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, काफ़ी अच्छी लंबाई में नज़र आ रही हैं और सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएं भी नज़र आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मिलनसार स्वभाव का रहने वाला है, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। अगर हम लेंथ की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी तर्जनी उंगली बहुत अच्छी लंबाई में है और काफ़ी अच्छी थिकनेस में नजर आ रही है। इस तरह की गुरु फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज काफ़ी अच्छी रहेंगी। ऐसे व्यक्ति बहुत ही नॉलेजेबल होते हैं, दूसरों को रास्ता दिखाने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है और साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति काफ़ी आध्यात्मिक भी होते हैं। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे शनि फिंगर लंबाई में बहुत अच्छी नजर आ रही है, बिल्कुल स्ट्रेट है, काफ़ी थिक है। इस तरह की शनि फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी हार्डवर्किंग होगा, साथ ही साथ एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखने को मिलती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब होते हैं। अगर हम बात करें इनकी सूर्य फिंगर की तो आप यहाँ पर देख पाएंगे सूर्य फिंगर लेंथ में यहाँ पर इनकी तर्जनी के बिल्कुल इक्वल नजर आ रही है और इस तरह की लंबी सूर्य फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी क्रिएटिव नेचर का रहने वाला है।
स्ट्रॉन्ग आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं, लेकिन साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति थोड़े रिस्क टेकर भी होते हैं। कई बार अपने जीवन में रिस्क ले बैठते हैं, रिस्क लेने से नहीं घबराते। कई बार तो अपने धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेने की रुचि इनके भीतर रहती है। अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर सकते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड जैसी चीजें हैं, वहां पर भी ऐसे व्यक्ति अपने धन को इन्वेस्ट करने में रुचि दिखा सकते हैं। ओवरऑल इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को एक अच्छा सोशल सर्कल भी देता है। बात करते हैं इनकी मरकरी फिंगर की, तो आप यहां पर देख पाएंगे इनकी जो मरकरी फिंगर है थोड़ी लो सेट होती हुई नजर आ रही है। अगर यहां से हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो आप देख सकते हैं इनकी जो यह रेखा है कुछ इस तरह से बनती हुई आपको नजर आएगी, जिसमें इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि फिंगर और बृहस्पति तीनों हाई सेट हैं, जबकि यह फिंगर आपको थोड़ा नीचे से शुरू होती नजर आएगी, जिसे हम लो सेट मरकरी फिंगर कहते हैं। लो सेट होने की वजह से थोड़ा हेजिटेशन वाला स्वभाव नेटिव का देखा जा सकता है, लेकिन साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति जिनकी यह फिंगर लेंथ में ठीक हो, कम्युनिकेशन स्किल्स के मामले में अच्छे रहते हैं, बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रांग रहता है और ऐसे व्यक्ति की पूर्वानुमान की क्षमता भी काफी बेहतर आपको देखने को मिल सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो सबसे पहले इनके गुरु पर्वत की बात की जाए तो आप यहां पर देख सकते हैं इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है काफी उठा हुआ नजर आ रहा है और यहां पर एक क्रॉस का चिन्ह बनता हुआ भी आप देख पाएंगे। गुरु पर्वत पर ही क्रॉस का चिन्ह बनना सबसे शुभ माना जाता है। इस माउंट का उभरा हुआ होना इंडिकेट करता है कि नेटिव बहुत ही नॉलेजेबल रहेगा और यहाँ पर क्रॉस का मीनिंग कि नेटिव अपने ज्ञान की वजह से समाज में काफी अच्छा मान सम्मान भी पाएगा। क्रॉस का बनना काफी अच्छा मान सम्मान दिलवाता है, काफी अच्छी धन ऐसे व्यक्ति के पास इस क्रॉस की वजह से भी आता है। और ऐसे नेटिव काफी आध्यात्मिक होते हैं। 40 की एज के बाद ऐसा व्यक्ति धीरे धीरे किसी न किसी स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ सकता है, किसी सोशल वर्किंग ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़कर काम करने की तमन्ना ऐसे व्यक्ति के भीतर धीरे धीरे एज के साथ बढ़ती जाती है। आप साथ ही साथ देख पाएंगे यहां पर आपको कुछ इस तरह की बारीक रेखाएं भी नजर आएंगी जिन्हें हम प्रोग्रेस लाइंस के नाम से जानते हैं और यहां पर इस तरह की प्रोग्रेस लाइंस का बनना बहुत ही अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव अपने जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में जरूर कामयाब होगा। इनके अंगूठे के ऊपर आपको इस एरिया में यव का साइन बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह का एक चिन्ह जिसे हम बुद्धाजाई का चिन्ह कहते हैं, ऐसा चिन्ह हाथ पर होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की सिक्स सेंस काफी अच्छी होगी, आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास लगा पाने की क्षमता ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी स्ट्रांग रहती है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो या अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, तो ऐसी चीजों का, चीजों के बारे में नेटिव को पहले से ही आभास हो जाता है। शनि पर्वत की बात की जाए तो हल्का सा दबता हुआ शनि पर्वत आप यहाँ पर देख पाएंगे और इस माउंट का दबना इंडिकेट करता है कि नेटिव के जीवन में संघर्ष ज्यादा रहेगा। ऐसा व्यक्ति काफी मेहनत करने वाला होता है, अपने कंफर्ट जोन से निकलकर ऐसे व्यक्ति को काम करना पड़ता है जिनका शनि पर्वत दब रहा हो। हाथ में भाग्य रेखा की स्थिति को देखा जाए तो आप देख सकते हैं कि जो भाग्य रेखा है काफी अच्छे से शुरू होती हुई, लेकिन आगे चलकर थोड़ी धीरे धीरे धीमी पड़ती नजर आ रही है। यहां से शुरू होने वाली यह रेखा आपको लगभग इनकी मस्तिष्क रेखा के पार जाती नजर आएगी और यहां से आप देख सकेंगे लगभग इस एरिया तक आपको यह रेखा इस तरह से बनती नजर आएगी। इसके आगे थोड़ा सा गैप है और यह रेखा आगे कंटिन्यू हो रही है। बीच में इस तरह का गैप होना और आगे चलकर इस रेखा का पूरी तरह से शनि पर्वत तक ना पहुंच पाना इंडिकेट करता है कि नेटिव को लेटर एज में थोड़ा संघर्ष अधिक करना पड़ेगा, अपने कंफर्ट जोन से निकलकर काम करना पड़ सकता है। लेकिन यहां पर एक अच्छा मनी ट्रायंगल बनता हुआ भी आप देख पाएंगे। यह जो रेखा है इसको कहा जाता है भाग्य रेखा। यह जो बारीक लाइन आप देख पाएंगे इसको कहा जाता है बुध की रेखा यानी मरकरी लाइन, और यह तीसरी रेखा जिसको मस्तिष्क रेखा कहा जाता है। तीनों रेखाओं के मिलने से यहां पर जो ट्रायंगल बन रहा है, इस ट्रायंगल का होना बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में खूब धन कमा पाता है और जमा कर पाता है जिसके हाथ में इस तरह का ट्रायंगल इस एरिया में बनता हुआ आपको नजर आए। बात करते हैं इनकी, इनके सूर्य पर्वत की, तो आप यहां पर देख पाएंगे सूर्य पर्वत का जो एरिया है यहां पर आपको हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा, लेकिन सूर्य पर्वत पर एक फिश जैसा सिंबल बनता हुआ भी आप देख पाएंगे। इस माउंट का दबना यहां पर इंडिकेट करता है कि नेटिव को यश मिलने में कमी महसूस होगी। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन या रिवार्ड नहीं मिल पाता। लेकिन अगर हम क्लोजअप में देखें तो आपको यहां पर एक फिशनुमा आकृति बनती हुई नजर आएगी। कुछ इस एरिया में आप देख पाएंगे, कुछ इस तरह की रेखाओं से एक फिश जैसी शेप आपको बनती हुई नजर आएगी। ऐसा फिश का सिंबल नेटिव को काफी स्ट्रॉन्ग क्रिएटिविटी देता है। ऐसा व्यक्ति अपनी क्रिएटिव नेचर की वजह से, अपनी किसी न किसी खूबी की वजह से समाज में काफी अच्छी पहचान बना पाने में भी कामयाब रहता है। मरकरी की बात की जाए तो आप यहां पर देख पाएंगे इनका जो मरकरी माउंट का एरिया है लो सेट है, लेकिन हाथ में बुध रेखा मौजूद है और यह माउंट उभरा हुआ आपको नजर आएगा। इस रेखा को हम मरकरी लाइन कहते हैं, भले ही बहुत बारीक है, लेकिन यहाँ पर इस रेखा का होना नेटिव के स्ट्रॉन्ग बिजनेस एक्यूमेन को दर्शाता है और इस माउंट का प्रोमिनेंट होना नेटिव के स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स की तरफ भी इशारा करता है।
अगर हम इनकी मेजर लाइंस की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से आगे बढ़कर एक विष्णु चिन्ह बनाती हुई नजर आ रही है। इस तरह का वी सिंबल जिनकी हथेली पे बनता है, अगर ऐसा व्यक्ति ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे तो जीवन में बड़ी तरक्की पाने में कामयाब रहता है। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर यह चिन्ह हो गलत रास्ते पर चल पड़े और बेईमानी से धन कमाने की कोशिशें करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। इसीलिए जिनके हाथ पर भी यह चिन्ह बनता है उन्हें हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि ईमानदारी का रास्ता कभी ना छोड़ें, ताकि आपके जीवन में ज्यादा दिक्कतें आपको फेस ना करनी पड़े। ओवरऑल इनकी हार्ट की लाइन काफी अच्छी नजर आ रही है, लेकिन यहां पर आकर छोटा सा आइलैंड बनता हुआ, आइलैंड का साइन हार्ट लाइन के ऊपर बनना अच्छा संकेत नहीं होता। जिनकी हथेली पर इस तरह से कोई आइलैंड का साइन हो, ऐसे व्यक्ति को लेटर एज में चलकर ब्लड प्रेशर जैसी, कोलेस्ट्रॉल या थायराइड जैसी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में हार्ट की हेल्थ का अधिक ध्यान रखने की जरूरत रहती है। मस्तिष्क रेखा की बात की जाए तो एक स्ट्रांग माइंड लाइन यहां से लेकर लगभग इस एरिया तक पहुंचती हुई एक लंबी मस्तिष्क रेखा आप इनके हाथ में देख पाएंगे। जीवन रेखा से थोड़ा सा हटकर चलने वाली यह माइंड लाइन होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति थोड़े जिद्दी स्वभाव के भी होते हैं, जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। काफी अच्छी माइंड लाइन नेटिव को एक अच्छी मेमोरी देने में सक्षम रहती है। जीवन रेखा की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे जीवन रेखा में आपको हल्का गैप यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा, जो इनकी मस्तिष्क रेखा से कवर अप होता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन फिर भी हेल्थ को कमजोर करने में इस तरह का गैप काफी सक्षम रहता है। नेटिव को माइनर हेल्थ इश्यूज का सामना जीवन में करना पड़ सकता है। आप यहाँ पर देखेंगे एक रेखा अंदर की तरफ जिसे मंगल की रेखा कहा जाता है। इस तरह की मंगल की रेखा नेटिव की हेल्थ को रिस्टोर करती है और मंगल रेखा हाथ में हो तो नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना अच्छा रहता है। इस तरह की रेखा होने से व्यक्ति अपने जीवन में काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में भी कामयाब रहता है। ओवरऑल इनकी जीवन रेखा की लेंथ की बात की जाए तो कि लंबी लंबाई में यह रेखा आपको नजर आएगी और यहां तक पहुंचती हुई बिल्कुल कलाई के करीब पहुंचती हुई जीवन रेखा होने से नेटिव की एज लगभग 75 से लेकर 80 के बीच में रहने की संभावनाएं रहती हैं। जीवन रेखा के अंत में आपको एक फिश का सिंबल बनता हुआ भी नजर आएगा। कुछ ऐसी रेखाओं से आप देख सकते हैं यहां पर एक फिश जैसी आकृति बनती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह का चिन्ह अगर इस एरिया में आपको बनता हुआ नजर आए तो यह बहुत ही अच्छा चिन्ह माना जाता है। ऐसा चिन्ह होने से नेटिव अपने जीवन में कई बार अचानक धन लाभ पाता है।
शेयर मार्केट के जरिए, इंश्योरेंस के जरिए, इनहेरिटेंस के जरिए, लॉटरी जैसी चीज़ों से नेटिव को धन का लाभ होने की संभावनाएं काफ़ी अधिक देखी जा सकती हैं। चंद्र पर्वत की बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे चंद्र पर्वत पर कुछ आड़ी रेखाएं आपको नजर आएंगी, कुछ इस तरह की रेखाएं जिनकी वजह से काफ़ी ट्रैवल जीवन में रहता है, लेकिन साथ ही साथ यह रेखाएं नेटिव को एंग्जाइटी देने में सक्षम रहती हैं। ऐसी रेखाओं का होना नेटिव को थोड़ी एंग्जाइटी की दिक्कत दे सकता है। अगर हम बात करें इनके शुक्र पर्वत की तो आप यहाँ पर देखेंगे वीनस माउंट यहाँ पर काफ़ी उठा हुआ नजर आ रहा है। इस तरह का उभरा हुआ शुक्र पर्वत जिन लोगों की हथेली पर रहता है, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं पाते हैं। लेकिन कुछ बारीक रेखाएं जिन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं, ऐसी रेखाएं भी यहाँ पर मौजूद हैं, जिनकी वजह से नेटिव को अपने परिवार की तरफ से कुछ ना कुछ चिंताओं का सामना भी करना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।